army rally bharti 2021। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल सरकारी नौकरी मेकर में। आज हम लोग army Rally भर्ती जो शुरू हो चुका है उसके बारे में पूरा डिटेल लेंगे। यहाँ पर पीछे आप थंबनेल में देख रहे होंगे इसका ऑफिशियल नोटिस है। आगे हम लोग वीडियो में ऑफिशियल नोटिस को भी देखेंगे। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल सरकारी नौकरी मेकर पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा, ताकि कोई भी अगर डिफेंस से रिलेटेड अगर आपके पास आता है तो वह आपके पास सबसे पहले पहुंचे और उस पर आप सबसे पहले काम कर सके और दूसरे दोस्तों को भी आप सबसे पहले बता सके। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो तक अंत तक बने रहिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर इस वीडियो का ये जो आपका ये नोटिस है अगर आपको डाउनलोड करना है या पूरे अच्छे तरीके से देखना है तो आप हमारे telegram ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर जाके हम इसको प्रोवाइड करवा देंगे, आप वहाँ से सीधा इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, तो आगे हम लोग देखेंगे वीडियो में इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। तो यहाँ आप लोग सभी देख रहे होंगे ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये आ चुका है हमारे पास। तो यहाँ पर अगर आप लोग देखिएगा तो ये इंडियन आर्मी का official army recruitment office Kota का है। ठीक है, नीचे अगर हम लोग देखेंगे तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर कि क्या क्या इसका क्वालिफिकेशन, क्या क्या रिक्वायरमेंट है सभी बच्चों के लिए। तो यहाँ पर सोल्जर जनरल ड्यूटी है, यहाँ पर सोल्जर टेक्नीशियन है और ट्रेड्समैन, यही तीनों पोस्ट के लिए यहाँ पर है। साढ़े सत्रह से साढ़े इक्कीस है इनका एज ग्रुप, साढ़े सत्रह से यहाँ पर तेईस साल है। और ट्रेड्समैन का अगर बात करें तो सेम साढ़े सत्रह से लेकर तेईस साल तक इसका है। ठीक है, उसके बाद अगर हम लोग बॉर्न बिटवीन, यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यही है कि जो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ है बच्चों के लिए, जो कि रिक्वायरमेंट है एलिजिबिलिटी के लिए, वो बहुत ज़्यादा जरूरी है। एक अक्टूबर 2000 से लेकर एक अप्रैल 2004 तक है। इधर अगर हम लोग सोल्जर टेक्नीशियन का देखें तो एक अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे से लेकर एक अप्रैल 2004 तक, और ट्रेड्समैन के लिए भी एक अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे से लेकर एक अप्रैल 2004 तक है। ठीक है, हाइट का अगर हम लोग बात करते हैं तो एक सौ सत्ताईस, एक सौ सत्तर सेंटीमीटर जनरल ड्यूटी के लिए, 170 सेंटीमीटर टेक्निक टेक्निकल के लिए और 170 सेंटीमीटर ट्रेड्समैन के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर आप सभी चीज़ें देख लिए। आप जाके telegram ग्रुप में ज्वाइन करके इसका पूरा डिटेल देख लीजिएगा। तो डिटेल देखिएगा तो आपको सारा चीज़ पता चल जाएगा। वेट भी वहाँ पर देख लीजिएगा, चेस्ट भी देख लीजिएगा। थोड़ा सा क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टेंथ टेंथ पास आप होने चाहिए मैट्रिक में, कम से कम 45 परसेंट आपका एग्रीगेट मार्क्स होना चाहिए। एग्रीगेट बहुत बच्चे पूछते हैं क्या होता है सर, तो ये ओवरऑल मार्क्स आपका होता है कि ओवरऑल कम से कम आपका 45 परसेंट आना चाहिए। और ईच सब्जेक्ट में 33 33 परसेंट करने का मतलब है कि 33 जैसे ही आपका होता है, मतलब आप सभी सब्जेक्ट में सिर्फ पास होने चाहिए। अगर आप सभी सब्जेक्ट में पास होते हैं तो भी आप इसको मतलब इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब board following grading system of D grade, D grade अगर मतलब कि अगर आपका ग्रेडिंग सिस्टम है बोर्ड में तो वहां पर अगर आपका डी ग्रेड आया टेंथ में तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, तो ये सारा वीडियो से रिलेटेड था आपका यहाँ पर सारा जानकारी। नीचे भी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सोल्जर कलर के लिए क्या रिक्वायरमेंट है, सोल्जर टेक्निकल के लिए क्या रिक्वायरमेंट है, सिपोई के लिए क्या रिक्वायरमेंट है, सारा वीडियो आप जाके मतलब कि इसका जो नोटिफिकेशन है वो आप जाके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर हम कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ जो है जो भी सभी बच्चों नहीं देखेंगे तो उनको हाईलाइट करके आप सभी को बता दे रहे हैं। यहाँ पर स्पेशल इंस्ट्रक्शन है, candidate for soldier tradesman category to registered in only one of the trades as mention above and will be considered at considered at requirement in particularly trade only, ठीक है। तो यहाँ पर जो ट्रेड्समैन के बच्चे हैं वो सिर्फ एक ही बार रजिस्टर करेंगे, मतलब कि किसी भी एक ट्रेड में वहाँ पर ये रजिस्टर कर सकते हैं, इन सभी में से किसी भी ट्रेड में वो रजिस्टर कर सकते हैं, उनका रजिस्ट्रेशन वो मान्य हो जाएगा एक के लिए, ठीक है। तो आगे अगर हम लोग देखेंगे कि सबसे ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट खबर क्या है, इसमें यहाँ पर अगर आप लोग ऊपर ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि एक बार रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन करना है। देखिए अगर आप लोग यहाँ पर देखिएगा एनी कैंडिडेट, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे any candidate who fails to submit this application will not be allowed to participate in rally. मतलब कि ये एप्लीकेशन जो नीचे हम आपको बताएंगे अभी, उसको अगर आप वहाँ पर सबमिट नहीं करते हैं, अप्लाई नहीं करते हैं, तो आपको यहाँ पर रजिस्टर नहीं माना जाएगा, मतलब कि वहाँ पर आपको रजिस्टर नहीं माना जाएगा, आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। The date and venue are tentative and might be change, मतलब कि यहाँ पर जो डेट दिया गया बहाली का, रैली का, वो टेंटेटिव डेट है, उसको बदला भी जा सकता है, ठीक है। नीचे अगर हम लोग हल्का सा देख लेते हैं क्या क्या इसका पेपर का रिक्वायरमेंट है, कैसे कैसे आप सभी को भरना है। तो यहाँ पर अगर आप लोग देखिएगा तो यहाँ पर एक मेडिकल सर्टिफिकेट आपको लगा देना है कोविड का, ठीक है। किसी भी हॉस्पिटल में जाके आप इसको बनवा के लगा सकते हैं, घर में भी लगा सकते हैं। ऊपर अगर आप लोग देखिएगा यहाँ पर तो ऊपर में क्या न्यूज़ है, नीचे नीचे अगर जाते हैं हम लोग तो यहाँ पर नॉन रिस्क सर्टिफिकेट है, ये भी आपको यहाँ पर साइन करवा लेना है घर से। यहाँ पर सारा चीज़ आप लोग यहाँ पर अपना नाम भर देना है, अपना रोल नंबर भर देना है, जो कि आपको एडमिट कार्ड से मिलेगा। नीचे अगर हम लोग देखते हैं तो रिलेशनशिप सर्टिफिकेट भी आपको भर लेना है। उसके बाद यहाँ पर फॉर्मेट फॉर एफिडेविट, यहाँ पर इसको भी अगर आप चाहते हैं तो आप इसको भर सकते हैं, अगर आपके लिए एफिडेविट ज़रूरी है तो। यहाँ पर अगर आप लोग देखिएगा तो यहाँ पर भी सेम चीज़ है, कुछ नहीं, आप जाके वहाँ पर फॉर्मेट में जाके देख लीजिएगा सब कुछ, हम telegram ग्रुप में इसका लिंक डाल देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप लोग देखिएगा ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आर्मी के बच्चों से बहुत ज़्यादा इशू आता है कि certificate, one certificate for each tattoo, एक सर्टिफिकेट अगर आपके बॉडी में कहीं भी एक टैटू है तो उसके लिए एक सर्टिफिकेट लगेगा, दो है तो दो लगेगा, ठीक है। यहाँ पर टैटू के लिए भी सर्टिफिकेट यहाँ पर यहाँ पर इन्होंने दे रखा है, इसको भी फुल फिल करके आपको आगे देख लेना है कैसे कैसे इसको भरना है, ठीक है। तो ये आपका इंग्लिश में दिया हुआ था, इधर सारा हिंदी में दे रखा है। आप जाके इसको telegram के ग्रुप से जाके ज्वाइन कर लीजिएगा तो वहाँ आपको सारा चीज़ मिल जाएगा। तो डेट, अब हम लोग डेट के बात कर लेते हैं, तो ये ajmer में है, राजस्थान, 11 जुलाई 2021 से लेके दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस अगस्त में, ठीक है। मतलब 11 जुलाई से लेके 2 अगस्त के बीच में आपका यहाँ पर रैली शुरू हो जाएगा, और ये 11 जुलाई से ही शुरू हो जाएगा और 2 अगस्त तक चलेगा, मतलब ये दोनों डेट भी उसमें इंक्लूडेड हैं। तो आप लोग ध्यान से देख लीजिए और इस फॉर्म को जल्द से जल्द कोशिश कीजिए भर लेने का, और हमारे चैनल सरकारी नौकरी मेकर को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए शेयर करने का, ठीक है। जय हिंद।